हालो फ्रेंड्स मेरा किस्टोनी आपका कैड़ इंस्ट्रक्टर और आज के इस टूट्रियल में हम लाए हैं कापकी कुछ कमाड जो की है पॉइंट, पॉइंट इस्टाइल, मेजर, डिवाइड, एंडूर, जो की आप और भी करेंगे जैसे की है और उनकी सैटिंग्स तो किस और कमाड़् देना है की o, enter एंड फ्रिवाइड a point फ्रिव एक पइंड क्लिक करनी है आपको, यहां पे कंच आप पुछ अपको meme दीखाये रहा है । अरREAM भी point लेते हैं पिट करने के लिए enter करने तो k Cle offenses करने की आपको अम्seyandrae कर तो फ्रिया से कुछ किछ Э्षित पंड़ यह पॉइंट ऐसे हैं जो कि आपको बहुत थीक डल दिखाए दे रहे हैं बहुत थीक छोटे दिखाए दे रहे हैं आगर इनकी पॉइंट स्टाइल चेंज करनी है आपने तो वह किस तरह से करेंगे वह आप देखिए यहां यूटिलिटी में आप जाएंगे यहां पे होती ह तो specify the display style and size of point object तो किस तरह से करेंगे आप यहां से point style लेंगे यहां पे काफिसले point style है आप जो भी select करेंगे वह point style आपको दिखाए देखिए point size आप यहां से decide कर सकते हैं यहां पे अभी point size है 5% 5% set size relative to screen यहां में screen का 5% होगा and अगर आप किसी particular units में यह absolute unit में करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं उसके लिए आपको इस option पर click करना होगा अब ही हो जाएगा set size in absolute unit तो मेरा suggestion है set size relative to screen पकिए क्योंकि जैसे जैसे screen छोटी यह बड़ी होगी point size भी अपने आप से increase or decrease हो जाएंगे okay करना है तो अभी point size आपको इस तरह से लिखाए जाएंगे screen बड़ी होई है return rate आपने किया तो वापस उसी position में आ जाएंगे return rate अपने position हो यानि हमेशा screen का 5% बना रहेंगे particular point तो किसी काम में नहीं आते point निल भी आपके use होंगे किसी object का अगर आपने किसी को divide या measure करना है तो उसकी pointing के काम में आएंगे तो वो किस तरह से करेंगे हम देखते हैं मान हमारे पास यह line है इस line के particular equally four part हमें करने है या five part हमें लेने हैं तो वो हम किस तरह से कर पाएंगे अभी देखिए line single है और इसके कोई भी part नहीं है तो अगर हम इसे equally four part में divide करना है तो उसके लिए हमारे पास short कमान्ट है divide का अब हमने करना होगा select object to divide select करना है object को इसके बात है enter the number of segment यह हमने five decide किये थे वो five देते हैं अब आप जाहें तो इन पॉइंटों को फ्लीट कर सकते हैं तो यह सारे पॉइंटों को फ्लीट कर सकते हैं तो हमने जो चाहा या हमारी जो requirement थी वो fulfill हो गई है तो इस तरह से हमने particular distances पे वो object हमारा set कर दिया है तो इस तरह से हम divide command यूज दे सकते हैं अभी हमने इनको check करते हैं यह distance कितना है di enter for distance यहां से यहां तक कुछ distance किया है 609.7509 माना हमने इसी line को नोने copy किया यहां पर अभी मैं कहता हूँ 5500 के gap पर 0.5 तो इसमें particular distance हमें मालूम है तो उसके लिए हमें measure command यूज देना होगा measure command के लिए shot की है enter for measure select किया अभी यह बुलता है select object to measure object को select करना है and अभी आपसे बुलता है specify length of segment length of segment हमने लिए 500 एंटर किया तो यह जिस कौर्ण में से हमने जाता हूं उसे 500 55 500 and last में जो पच्चेगा वो extra होगा जो भी extra part इसमें है वो यह last में इसमें बचा देगा इतना part हमारे पास 60.7733 इतना part हमारे पास extra है तो अब ही हमारे पास 500 पर वो points आ गए हैं जिने हमें यूज लेना है तो हम यूज ले सकते हैं तो इस तरह से आप किसी भी object में point pointer style divide and measure यूज ले सकते हैं तो आज के अगर आपको और डिटेल में तो जाना है तो हमारी वेबसाइट विजिक रह सकते हैं यूज कि है www.catrainer.in thank you